चुले बात करेंगे बिहार की कई जिलों में अगले तीन दिनों तक गर्मी से निजात मिलने की संभावना नहीं है मौसम वेग्यानिक के मुताबिक कई जिलों में हीट वेव चलेगी लोगों को चलचिलाती धूप से बचने की सलहा दी गई है मौसम वग्यानिक आनंद श्रंकर से बात की है जी मीटिया समधाता रुपेंद्र श्रीबासर अप्रेल का मा है लेकिन लगातार गर्मी में काफी इजाफा हो रहा है परचंट गर्मी पढ़ लई है पटना की बात करें तो 43 डिग्री से उपर का तापमान है तो वहीं बिहार के अन्य जूलों के भी तापमान बढ़ते जा रहे है हमारे साथ मौसम वग्यानिक हैं उनसे बात करते हैं सर आज का तापमान क्या है और आने वाले दिनों में क्या इस्तिती रहेगी जैसा कि पुर्वनवान था कि टेम्परेचर में ग्रैज्वल राइज होगी तो उसके एफेक्ट के कारें पिछले कई दिनों से बिसेज कर दो दिनों से पटना और रंगावाद जमूई बांका यादी जिलों में हीट वेब जैसे कंडिशन्स देखने को मिल रही है पटना में अधिक्तम तापमान होने वाला है और वो 43 डिग्री सेंटीग्रेट से उपर रिपोर्ट होगी अभी तक का जो हमें ग्राउंड रिपोर्टिंग आ रही है आटोमेटिक वेदर आपजर्विंग से इसके इसके अलावा जो पूर्वानवान की बात करें तो अगले तीन दिनों तक बिहार के अधिकांस भागों में बिसेज कर सौथ बिहार के जिले जैसे की जमूई बांका नवादा पटना और नौर्थ बिहार के कुछ जिले जैसे की पूर्वी चंपारन सुपॉल इत्यादी जगहों पे अगले तीन दिनों तक हीट बेब जैसी कंडिशन देखने को मिल सकती है इसके अलावा बात करें हुमिडिटी की तो बिहार में हुमिडिटी अभी भी बहुत कम है त इसके कारण से लोगों को जो फिलिंग टेंपरेचर है वो अभी भी कम महसूस होगी अगले तीन दिनों तक बिहार के लोगों को बिशेस का डारिक्ट सनलाइट जो बारा से तीन बजे के बीच होती है उससे बचने की सलाह दी जाती है और उसकी बहुत जरूरत भी है ताकि की लोग हीट स्ट्रोक से बचे रहें और जैसा की पुर्वानुमान है तीन दिनों के बाद करीब 20 तारिक या 21 तारिक से तोड़ा सा टेंपरेचर में ग्रेजुल फॉल हो सकती है इस कारण से लोगों को थोड़ी जो अधिक्तम तापमान है जो गर्मी है उससे राहत मिलने की संभावना है बारिस होने की कोई संभावना भी आसपास हां जैसा की बात करें जो टेंपरेचर फॉल हो रही है उसके जो कारण है वो जो हिमालेन रीजन में थोड़ी बारिस बगिरह होने बाले उसके कारण से टेंपरेचर फॉल हो सकती है लेकिन बिहार में जो बारिस क कि जो अभी थंडर्स्टॉम डेवलप होती है उसकी अगले पांस दिनों तक किस की संभावना बहुत ही कम है क्योंकि हुमिडिटी अभी भी बहुत कम देखने को मिल रही है बिहार के ओपर तो खास करके बिहार वासियों सनुरूद यह है कि बारा बजी से तीन बजे तक डार में पढ़ती रहेगे कावन राजेस्ट साथ रुपें सिर्वास्तर चीमेडिया पढ़ना है चुलिए फिलाल के लिए इस बुलिटिन में इतना ही